नरेण ने बोला लच्मी अज शनीवार का दिन है जिस दिन अपन इस दरीद्रता से मिलने के लिए पीपल के पेड़ के नीचे आए हैं हिंदु धर्म में ये दिन पीपल के ब्रक्ष के लिए पूजनी होगा जो भी शनिवार के दिन पीपल के ब्रच्छ की पूजन करेगा, दूद चड़ाएगा, या मिश्ठान का भोग लगाएगा, लच्छमी और नारेन उसके घर में प्रवेश कर जाएगा लच्छमी और नारेन उसके घर में प्रवेश करेगा इसलिए नियम बनाएगा कौनसे दिन का? शनीवा. लच्षमि जी और लिए नरहेन आपने थो एक दिन का वार्ग लिख दिया. शंकर जी ने साथ बार बनाए है, रविबार, सुंबार, मंगल, बुद, गुरु, शुक्तरौ और शनीव. यश्षिव जी ने बनाए है. अब एक दिन आपने अपना बना लिया बाकी के दिन अगर कोई इस पीपल के वरक्ष के नीचे आएगा और यहां तो दरीदरता बेठी तो उसका क्या होगा भगवान नरहिन बोले सुन दरीदरता तेर से एक बिंती है अगर कोई भी मनुष इस पीपल के पेड के नीचे अगर साथ दिन में आता है और उसके हाथ में अगर कोई सामगरी होती है तो तु उसके घर में प्रविश नहीं करेगी निया में पीपल के बरक्ष का या तो पानी का लोटा लेकर जाओ कुनकू का चोपड़ा लेकर जाओ शक्कर लेकर जाओ या पेड़ के नीचे चीटी को डालने के लिए आटा ले जाओ पर खाली हाथ पीपल के ब्रक्ष के नीचे कभी मत जाओ कभी नेचे खाली हाथ जाओगे तो दरीदता तुमारे घर में प्रवेश करेगे दरीदता उटकर खड़ी होकर बोली नाराइन तुमने अपनी मनमानी करी है एक दिन मुझे भी मेरा चाहिए भगवान ने का बोल कौन सा दिन चाहिए दरीदता करती है रविवार के दिन इस पीपल के ब्रक्ष के नीचे मैं दिन भर नट करूँ इसमें रहूँ और जो यहाँ आए रविवार को मैं उसके घर में प्रवेश करूँ भगवान ने का ठीक है दरीदता रविवार का दिन एक ऐसा दिन रहेगा जिस दिन तो इस पीपल के ब्रक्ष के नीचे नत करेगी और जो आएगा इस पीपल के ब्रक्ष के नीचे तो उसके साथ प्रविश्च करेगी मैंने तुझे वर दिया इसलिए हमारे यहां केवल पीपल का ब्रक्षगर दिवाल में भी लग जाता है न किसी की फेक्ट्री की दिवाल में, किसी की घर की दिवाल में, पीपल का ब्रक्षकल लग जाता है, पीपल का पोधा लग जाता है, उसको कित्ता भी तोड़ लो, वो आपिस लग जाएगा, फिर तोड़ोगे, फिर लग जाएगा, अगर पीपल के पोधे को तोड़ना है, तो केवल एक रवीवार को, केवल एक संदेड, इत्वार को. गरमें दीवानों पर पीपल लग भी गया है, इसलिए पीपल के रख्च को खानने को, अगर घर में पीपल लगा हुआ एख में पीपल का पोधा हमारे गरमें लग गया, उसको उताना, निकालना, लगाना तो पीपल के ब्रक्ष को अगर निकाना जाता है तो रभिवार के दिन और अगर पीपल के ब्रक्ष को कहीं लगाया जाता है तो सुंबार के दिन या मंगलवार के दिन बुदवार के दिन इन दिनों में लगा जाता है पीपल की ब्रक्ष को कहीं लगाया नहीं जाता है जिन दिन पीपल की ब्रक्ष को कहीं जाकर लगाया नहीं जाता है क्योंकि शनिवार के दिन पीपल की ब्रक्ष के निचे लच्मी रहती है हम अपने हाथों से का people का ग्रक्ष किसी दूसी जगावर पर शनिवार को रोप्ति करते हैं तो हमारे घर की लएखी मी अपने घर से चिंड होकर चली जाती है इसलिए शनिवार के जिए people लगाया नहीं जाता है किसी के घर जाकर उसको वापीस पल्टा नहीं जाना, लग गया, लग गया असको ताइब क्वो महीरें नहीं पत्नी को कहा रहाँ रहूँ आप बता वो तो जहांएग के होता है थान उता है, दान होता है पुन्हो इन उता है सच्कर्म होता है, . माँ जाने को तो प्रविश्च कर जाओ, दूसरी जगा, दुर्वासाजी बोलें, जोड इस्त्री घर में दोपाहर के समय पर सो रही हो, उसके घर में इसको लेकर प्रविश्च कर जाई हो, जो इस्त्री दोपाहर के समय में घर पर सो रही हो, इस दरिदर्था को लेकर प्रविश्च कर जाई यह तीसरा जिसकि यहां पर दर्वाजे पर काटे वाले पोथे लगे हों उस घर में इस दरिद्रता को लेकर परविष्ट कर दे हैं कि तनी सुन्दर बात कहिए दाता और विधाता कौन-कौन दाता विधाता लक्षमी और डरिद्रता के सद्गे भाई हैं कौन-कौन दातार विधाता दाता को फिटकरी प्रीय है विधाता को नमक अपनी है ये दोनों हमेशा लच्छमी को और धरिद्धता को दोनों को समझाते थे दोनों में प्रेम बढ़ाते थे आज भी हिंदु धर्म की रीति है यहां तो ठीक है जिसके यहां पर भी अगर बहुत प्रेयास कर रहा हो और हमारा खाने नहीं होता है क्या करते है भिटकर यह नमक को पाणी में डाल देते हैं और घर में कोछा लगा देते हैं आप लोगों नाजकल थेजबूक पर पढ़ा होगा वाटसब पर पढ़ा होगा तो क्यों लिखा उसमा उसका कानने के वले माता की प्रियता है माता ख्याती के जो चार वच्चे हुए इसमें जो दो लड़के हैं तातर विधाता उसकी प्रियता है